क हई देखें क्ैप्टन साद जतने भी फैसफले ले रहे हैं वह सभी फैसले लोगों के खिलाफ जा रहा हैं सभी फैसले जो है माइनिंग माफिया को रोकने के लिए गई उसको बापस लेना पड़ा है पहले करहरं साइ страх को रोकने के लिए इसको बापस लेना पड़ा उसके बाद काक्या Il यहां किअके अलग जो है करोना स्क्रीनिंग टेस्ट करना हुट donut लगा जेती गई जरी द्वापU सरकारणाग गल्प पहेंसले तीमा ने एवी कहा कि पंजाब सरकार हर फैसले गल्प ले रही है जिसनल हर वर्गदे लोग दुखी ने देखे कैप्टन साब जतने भी फैसले ले रहे हैं वो सभी फैसले लोगों के खिलाब जा रहे हैं सभी फैसले जो हैं मिलादमों के खिलाब जा रहे हैं पहले कैप्टन साब ने फैसला लिया कि टीचरों को शराम माफिय को रोकने के लिए उसको बापस लेना पड़ा उसके जो है कैप्टन साम ने फैसला लिया के टीचरों को जोMusic इसको बापस लूपले यह का मुंक्त रिपार्ट्म व्हा जो स्वास्ताय मंंतरी और शीक्षामंतरी यहीं नोचा करें, स्वास्ता मंतरी कहरी कि महामारी में हर किसी की मदद ली जा सकती है। देखिए जितने भी डेपार्टमेंट रहे हैं उनमें किसी में कोई कॉइडिनेशन नहीं है कैप्टन साब का हरे एक मंत्री इदर उदर घूम रहा है किसी को कोई नौलज नहीं है सबी लोग जो है इदर उदर की बाते कर रहे हैं जबकि खास वरते अध्यापकों की जो ड्य नहीं किया जा सकता क्योंकि उनको कोई नौलज नहीं है कि कैसे वो टेस्ट करेंगे कैसे वो जो कॉरिंटेशन करने वाले हैं उनसे साथ निजिटेंगे तो मेरा मानना है कि तुरंट जे जोटी दिए उसको बाप सुने जाए दस्दिये पंजाब सरकारवलों पैना भी सरकारिये दे अपकान दी ड्यूटी शिराफ दे ठेकें दे उपर लगा देती गई ती जिसदा भी वरोधी सिरवलों काफी वरोध कीटा गया सी अते जिस तो बात सरकार ने अपना फैसला वापस लेना प्यासी केंडिगर तो दर्शन सेंग को कर जी रिपोट डी फाइब चैनल पंजाबी